और अच्छा लड़का किसको बोलते हैं जो सर्तानी ना करे एक दम अच्छा दिता है दूलूल मनी खिलता उसको बोलते हैं अच्छा लड़का आदर्स पूरुस के क्या-क्या गुण होने चाहिए आदर्स पूरुस जो महलाओ की इज़त करें हर महलाओ की अपनी खुद की पत्नी की इज़त करें और उनको मतलब की समाज में अच्छे से रहने का समाज में अच्छे से जीने का उसर दे खुल के जीने का सबसे पहले तो अच्छा बेटा बने अच्छा पती बने अच्छा पीता भी बने है नहीं क्यों अच्छा से काम कर ले अपन परिवार के अच्छा से भरन पोसन करे उला ही आधर से पुरुस्मान थे काम करा थे उला थोड़ा बहुत पीली सवा के चुपचप घर में सोगे तो उमें का प्राबलम है नहीं हम सब लतो यह नहीं बोल सकन की खराब चीजे तम मत पी उला तो उला तो उल्कर में से आदत पड़ गे है तक अहां छुड़ा पाबे नहीं अच्छा एक आदर्स महिला में काका गुण होना चाहिए आदर्स महिला जो अपने घरों को अच्छे से समहा ले अपने परिवारों को अच्छे से समहा ले और समाज में समाज में अपना मतलब की इज्जत बनाए रखे अपने गाओं में समाज में और अपने पती का इज्जत करें अपने परिवार का इज्जत करें पती से मतलब संबंद अच्छा हो है ना और पती के आए से मतलब चले ऐसे मतलब चले इस समाजी के कोई यह आते हो तो वहां पे मतलब आपका नेना सही होना चाहिए आपका नियाए सही होना चीछ भैइ अधर्स अधर से दिखना आधरसता मतलब प्रदस्तर घ्री दिखाना तो ऐसे नहीं कि कोई गलत किया है उसका साथ लेकि आप उसके चिला रहे हो उसके आप सच्चाइम रहो हुद है कि मतलब तब ही ओ वह गयो गया उसको शिच्चा तो इसका मतलब यह कर रहे हूं तो यह गलत है फिर आधरसता कहा नहीं कहां से ऐगी नहीं है सुन्दर लड़की किसको बोलते हैं जो ब्यूटी पाल लड़ जाती है बहुत फेशन करती है और जो कार चलाती है जो सिलेक्स और दौस लोगों को कपड़े पहनती है खुला बार रखती है उनको बोलते हैं जो खुबसूरत सुन्दर महला लंबी हो पतली हो जिसका बाल लंब लंब हो गोरी हो आग बड़ी बड़ी हो और गोर चहरा हो वहीं सुन्दर महला है और दिखने में बहुत सुन्दर हो पर दिखने में प्रकष्त जाता है लेकिन देखने वाले चहरे हो देखके ही मतलब्व जैसे साधिय करता है तो बाद में पास्ता पढ़ता है कि ना उसको रांगने आता है ना काम कुछ का घर काम काज करने आता है ना कुछ बोलने आचा है ना धंग से कपड़े पहनने आता है तो फिर मतलब क्या है तो मेरे कहने के मतलब यह है कि सुन्दर्ता के साथ साथ खुबसूरती के साथ साथ काम काज भी होना चाहि कि मतलब सुन्धरता दिख रही हो और इधर उधर टाहर फिर कि किसी के साथ मतलब ये करके आ गए और मतलब दिखाने से ही नहीं होता तो मेरे मतलब मेरा ये विचार है कि जब भी लड़की देखने जाएं तो सुन्धरता के साथ साथ उनके गून और अच्छाई को देखकर ही परक करके ही साधीता है प्रत दिखने के लिए क्या क्या लगाती है ब्यूटी प्रोटक्स अपनाती है लेकिन वो कुछी दिन के बाद ना वो पिंपल्स आजाते हैं उनके चहरे में इसी कारण उन लोगों को पतन जली लगाना चाहिए अगर वो नहीं जल्द इस जल्द वो नहीं लगा है तो उनका बहुत शाएं कर्म जाहिए सुर्द चन्द दिखने के लिए क्या क्या चीज अपनाया जाता है है coach क्रीम करण कौन से क्रीम ज्यादा बिगगने वाली है आपके गाउन के आसफास सहर में कौन कौन सा क्रीम ज्यादा इस्तिमाल करते हैं ज्यादा तर दो फेयल लवली इस्तिमाल करते हैं क्यों क्यों ज्यादा इस्तिमाल करते हैं क्यों कि उसमें सुन्दर्ता ज्यादा बढ़ जाता है कैसे बढ़ती है उसमें सुन्दर्ता क्या होता है कि सुन्दर्ता बढ़ जात यह सिर्फ लड़की लोग यूज करते हैं क्या लड़की लोग भी करते हैं और लेडिस लोग भी करते हैं आज की डेड़ी लड़की लोग लड़के लोग भी करते हैं झाल झाल